आज हम आपके लिए लेके आए एक ऐसा नाश्ता जिसे हम सिर्फ सूजी से बना के तैयार करेंगे। ये जो नाश्ता है बहुत ही नरम, मुलायम और फूले फूले बन के तैयार होता है। इस नाश्ते को आप सिर्फ 10 मिनट में बना के तैयार कर सकते हो, वो भी एक चम्मच तेल से। तो बिना देरी करते हुए चलिए इस नाश्ते को बनाना स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे हमने एक कटोरी सूजी ली है। सूजी हमने बारीक वाली ली है, आप कोई भी सूजी ले सकते हैं, बारीक हो या मोटी। अब यहाँ पे लेंगे हम एक मिक्सी जार जिसमें हम सारे सूजी को डाल देंगे और सूजी के साथ साथ हम यहाँ पे डाल देंगे दो से तीन बड़े चम्मच खट्टी वाली दही। दही आप खट्टी वाली ही ले, दही हमने घर का जमा हुआ ली है, आपके पास जो भी है ले, घर का जमा हो या फिर मार्केट वाला कोई भी ले सकते हैं। अब इसमें हम डाल देंगे एक चम्मच रिफाइंड तेल, जिससे नाश्ता जो है आपका बहुत ही नरम और मुलायम बन के तैयार होगा। अब इसका टेस्ट बढ़ाने के लिए हम इसमें डाल देंगे एक चम्मच भर के चीनी, जिससे इसका टेस्ट बहुत अच्छा आएगा। अब इसमें हम डाल देंगे पानी। पानी हम उतना ही डालेंगे जितना हमने यहाँ पे सूजी डाला है। तो हमने यहाँ पे एक कटोरी सूजी डाला है, तो यहाँ पे हम पानी भी एक कटोरी ही डालेंगे ताकि सूजी हमारा अच्छे से पीस जाए और पानी कम ना पड़े। तो इसका ढक्कन हम बंद कर देंगे और फाइन सा पेस्ट बना के तैयार करेंगे। हमें पेस्ट ना तो ज़्यादा गाढ़ा बनाना और ना ही ज़्यादा पतला बनाना है। तो यहाँ सूजी का पेस्ट जो है बन के तैयार है, एकदम इसी तरह का हमें चाहिए था, एकदम जिस तरह से चाहिए था उसी तरह का पेस्ट बन के यहाँ तैयार है। तो यहाँ पे हमने एक बाउल में निकाल लिया। अब इसमें हम डाल देंगे स्वाद के अनुसार नमक। अब इसमें हम डालेंगे कच्चा जीरा आधा चम्मच। अगर आपको कच्चा जीरा पसंद है तो डालें, नहीं तो ना डालें। अब इसमें हम डाल दिए कुटी हुई लाल मिर्च आधा चम्मच। अब इनको हम अच्छे से फेंट लेंगे ताकि ये अच्छे से मिक्स हो जाए। अब जितने अच्छे से फेंटिएगा आपका नाश्ता उतना ही नरम, मुलायम और जालीदार बन के तैयार होगा। अगर आपके पास टाइम हो तब पाँच मिनट के लिए रेस्ट के लिए भी रख सकते हैं, और टाइम नहीं हो अगर तो फिर साथ ही साथ बना सकते हैं। तो इनको अच्छे से हमने फेंट लिया है, हमने रेस्ट पे नहीं रखा। अब इसमें हम डाल दिए एक चुटकी भर मीठा सोडा, जिससे नाश्ता और भी फूले फूले बनेंगे। तो सोडा डालने के बाद एक बार अच्छे से मिला लेंगे और ज़्यादा देर तक नहीं रखेंगे, नहीं तो फिर नाश्ता जो है अच्छे नहीं बनेंगे। तो गैस पर हमने पहले से ही पैन में तेल गरम करके रखा था। तेल जैसे ही अच्छे से गरम हो जाएगा तो इसमें हम डाल देंगे सफ़ेद वाले तिल। अगर आपके पास तिल नहीं है तो इसके बदले में आप राई भी डाल सकते हैं और कुछ कड़ी पत्ते भी तोड़ के डाल सकते हैं। तो यहाँ हमें सारे मिश्रण को डाल देना है। हम पोंछ के अच्छे से सारे मिश्रण को डाल देंगे, क्योंकि हम एक ही बार में डालेंगे, एक ही नाश्ता हम बनाएंगे। अगर आपको नाश्ता बार ज़्यादा बनाना है तब दो या तीन बार में डाल सकते। तो यहाँ पे हमने सारे बेटर को एक ही बार में डाल दिया। हम एक ही नाश्ता बना के तैयार करेंगे। अब इसका ढक्कन हम बंद कर देंगे। ये जो नाश्ता है पाँच से छः मिनट में आराम से पक जाता है, इससे ज़्यादा टाइम नहीं लगता है पकाने में, क्योंकि ये suji ka nashta. तो इसका ढक्कन हटा के हम देखेंगे तो देख सकते हैं थोड़ा सा पकना बाकी है। तो अभी हम इसमें डाल देंगे और थोड़ा सा सफ़ेद तिल छिड़क देंगे ताकि नाश्ता जो है ऊपर से भी अच्छा दिखे और खाने में भी टेस्टी बने।
तो अब क्या करेंगे, तिल डालने के बाद हम और थोड़ा सा ढक देंगे एक दो मिनट के लिए, ताकि जो थोड़ा बहुत पकना बाकी है वो भी अच्छे से पक जाए। तो यहाँ हम एक मिनट के लिए फिर से ढक के पका रहे हैं। तो अब हम इसका ढक्कन हटा के देखेंगे तो देख सकते हैं ये अच्छे से पक गया, कितने फूले फूले बने, नाश्ता देखने में ही अच्छा लग रहा है। देख सकते हैं इसके ऊपर हम थोड़ा सा तेल लगा देंगे ब्रश की सहायता से, ताकि नाश्ता ऊपर से भी अच्छे से खाने में टेस्टी लगे और अच्छा दिखे। तो ब्रश की सहायता से हमने यहाँ पे तेल लगा दिया। अब इसे हम आराम से पलट देंगे। इसे पलटने में कोई दिक्कत नहीं आती, आराम से ये पलट जाते। तो देख सकते हैं नीचे तरफ से अच्छे से पक गया है। तो दूसरे साइड से भी हम अच्छे से पका लेंगे ताकि नाश्ता कच्चा ना रहे और अंदर से भी पक जाए अच्छे से। तो इसे और एक बार हम पलट देंगे ताकि देख सके कि नाश्ता हमारा दोनों साइड से अच्छे से पका है कि नहीं। तो देख सकते हैं दोनों साइड से अच्छे से नाश्ता जो है पक गया, देखने में कितना अच्छा लग रहा है, इसका कलर भी चेंज हो गया है। तो इसे एक प्लेट में निकाल लेंगे गैस बंद करने के बाद, ताकि नाश्ता थोड़ा सा ठंडा हो जाए। और थोड़ा सा ठंडा होने के बाद इसे सर्विंग प्लेट में हम निकाल लेंगे। देख सकते कितने फूले फूले नरम मुलायम बन के तैयार हुआ है। झटपट बनने वाला नाश्ता है ये, इसे बनाने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता है। फटाफट से आप इस नाश्ते को कभी भी बना के खा सकते हैं। तो इसे हम चाकू की सहायता से नाश्ते को काट के दिखा देते हैं। देख सकते हैं अंदर से भी नाश्ता जो है पक गया, एकदम थोड़ा सा भी कच्चा नहीं है। दस मिनट में इस नाश्ते को हमने बना के तैयार किया है। इस नाश्ते को आप कभी भी बना के खा सकते हैं, सुबह हो या शाम। एकदम एक चम्मच तेल में बनने वाला नाश्ता है ये। चाहे बच्चों की टिफ़िन में भी बना के दे सकते। जब भी आपको कोई हड़बड़ी हो, टाइम कम रहे, ज़्यादा टाइम नहीं रहे, तो फटाफट से इस नाश्ते को बना के तैयार कर सकते। घर में पड़ी चीज़ों से आप इस नाश्ते को बना के तैयार कर सकते हैं, लेकिन ये खाने में बहुत टेस्टी बनते हैं, देख सकते हैं। और टेस्टी के साथ साथ ये जो नाश्ता है बहुत हेल्दी भी होता है। इस नाश्ते को हर कोई बहुत पसंद करेगा, बच्चे हो या बड़े, कोई भी आसानी से खा लेगा। तो इस recipe को एक बार आप ज़रूर बनाइए और वीडियो थोड़ा सा भी पसंद आए तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। चैनल पर अगर नए हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूले। तो फिर मिलते हैं और एक नए वीडियो के साथ।